नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं। मैं हूं परमबीर सिंह। लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार में सियासत तेज है। आपको भी मालूम है कि बिहार के रास्ते होकर ही दिल्ली की गद्दी तक पहुंचा जाता है। बिहार यूपी जिसके साथ रहते हैं उसी की सरकार बनती है, तो इसलिए बिहार जो है सभी गठबंधनों के लिए खास है। और live cities भी आपको बिहार के तमाम सीटों का हालचाल बता रहा है। और जितने भी गठबंधन हैं वो ऐसे उम्मीदवार की खोज कर रहे हैं जो उन्हें जीत दिला सके। वहीं जो संभावित उम्मीदवार हैं वो अपने अपने क्षेत्रों में जमकर मेहनत भी कर रहे हैं, तो वहीं पार्टी के आला कमान की परिक्रमा भी कर रहे हैं ताकि उन्हें टिकट मिल जाए। आज बात करने जा रहे हैं Khagaria सीट की। Khagaria सीट को लेकर अगर कहा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण यह सीट रहा है। यहाँ पर सबसे पहले कांग्रेस के सांसद बने, फिर जनता दल के सांसद बने, फिर यहाँ पर आरजेडी के भी सांसद बने हैं, लोजपा के भी सांसद बने हैं, जदयू के भी सांसद बने हैं, लेकिन अभी बीजेपी के तरफ से कोई यहाँ पर उम्मीदवार जो है चुनाव नहीं जीत पाया है। अब बात करने जा रहे हैं कि आखिर Khagaria में 2019 में क्या कुछ हुआ था और आंकड़ों से आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर किस गठबंधन की स्थिति मजबूत है और किसका कितना वोट बैंक यहाँ पर है। अगर अभी हम Khagaria की बात करें तो Khagaria से अभी लोजपा के सांसद Mehboob Ali Kaiser है। Mehboob Ali Kaiser ने 2019 के चुनाव में वीआईपी के सुप्रीमो और वीआईपी के उम्मीदवार मुकेश सहनी को चुनाव हराया था। करीब दो लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ सत्तर मतों से Mehboob Ali Kaiser यहां चुनाव जीतने में कामयाब हुए थे। लोजपा के उम्मीदवार Mehboob Ali Kaiser को पाँच लाख दस हजार एक सौ तिरानवे मत मिले थे। वोट प्रतिशत की बात करें तो बावन दशमलव सात सात प्रतिशत वोट इनको मिला था। वहीं यह सीट जो है महागठबंधन में वीआईपी के खाते में गई थी और वीआईपी के तरफ से खुद पार्टी के सुप्रीमो मुकेश सहनी यहां से चुनाव लड़ रहे थे। मुकेश सहनी को दो लाख इकसठ हजार छह सौ तेईस मत मिला था। अगर वोट प्रतिशत की बात करें तो सत्ताईस दशमलव जीरो छह प्रतिशत होता है। वहीं तीसरे नंबर पर निर्दलीय उम्मीदवार थे जिन्हें इक्यावन हजार आठ सौ सैंतालीस मत मिले थे। तो यहाँ पर देखा जाए तो 2019 के चुनाव में Mehboob Ali Kaiser भारी मतों से चुनाव जीतने में कामयाब रहे थे। 2019 की चुनाव की बात करें तो उस वक्त बिहार में जो चुनावी समीकरण था वो काफ़ी अलग था, क्योंकि उस वक्त नीतीश कुमार की पार्टी जदयू बीजेपी के साथ थी। लोजपा जो अब दो भागों में बट गई है, उस वक्त लोजपा एकजुट थी और NDA में शामिल थी और लोजपा के ही उम्मीदवार Mehboob Ali Kaiser थे और यहाँ से वो आसानी से चुनाव जीतने में कामयाब रहे थे। लेकिन अब बिहार की सियासत पूरी तरह से बदल गई है। नीतीश कुमार जो है लालू प्रसाद यादव के साथ हैं और ख़ास बात यह है कि पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि जब लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार और कांग्रेस मिलकर जो है बीजेपी यानी कि NDA से टकराने जा रहे हैं। तो 2024 में क्या होने जा रहा है, इसको समझने के लिए 2014 के चुनाव परिणाम को भी समझना होगा। 2014 का चुनाव इसलिए खास है क्योंकि उस वक्त नीतीश कुमार की पार्टी जो जदयू थी वो अलग होकर चुनाव लड़ रही थी। एक तरफ जहां कांग्रेस और आरजेडी का गठबंधन था, एक तरफ NDA थी, तो दूसरी तरफ नीतीश कुमार अकेले खड़े थे। और Khagaria में क्या कुछ हुआ 2014 में, इसे अगर आप जानिएगा तो समझ पाइएगा कि किस पार्टी का कितना यहाँ पर जनाधार है। अगर बात करें 2014 के चुनाव में, तो 2014 के चुनाव में लोजपा जो है NDA में ही शामिल थी और यह सीट जो है लोजपा के ही खाते में गई थी और लोजपा ने Mehboob Ali Kaiser को ही अपना उम्मीदवार बनाया था। Mehboob Ali Kaiser को तीन लाख तेरह हजार आठ सौ छः मत मिले थे। वोट प्रतिशत की बात करें तो पैंतीस दशमलव जीरो एक प्रतिशत इन्हें मिला था। वहीं दूसरे नंबर पर राजद के उम्मीदवार कृष्णा यादव थे, इन्हें दो लाख सैंतीस हजार आठ सौ तीन मत मिले थे। वहीं तीसरे नंबर पर जदयू के दिनेश चंद्र यादव थे, जिन्हें दो लाख बीस हजार तीन सौ सोलह मत मिला था। तो आप समझिए कि एक तरफ जहां आरजेडी को दो लाख सैंतीस हजार मत मिला था, वहीं दूसरी तरफ जदयू को दो लाख बीस हजार वोट मिले थे और लोजपा के उम्मीदवार Mehboob Ali Kaiser को तीन लाख तेरह हजार आठ सौ छः मत मिले थे। तो अगर ये वोट आपस में जुड़ता है, यानी कि अब राजद जदयू एक साथ है और राजद जदयू का अगर वोट बैंक नहीं बिखरता है यहाँ पर, तो कहीं ना कहीं NDA के लिए इससे जीतना जो है थोड़ी मुश्किल हो सकती है और यहाँ पे जो लड़ाई होगी वो ज़बरदस्त होने वाली है। तो 2024 के चुनाव में क्या होगा ये तो समय ही बताएगा। उससे पहले अब Khagaria लोकसभा के विधानसभा क्षेत्रों का भी हाल समझ लेते हैं कि आखिर विधानसभा में कौन सी पार्टी मजबूत है और किसके अधिक विधायक हैं। तो अगर बात करें तो खगड़िया लोकसभा में कुल छः विधानसभा हैं, जिनमें से सहरसा जिले की एक सिमरी बख्तियारपुर सीट आती है, समस्तीपुर की हसनपुर सीट आती है और Khagaria के चार विधानसभा क्षेत्र इसमें शामिल किए गए हैं। तो सिमरी बख्तियारपुर से यूसुफ सलालुद्दीन जो है आरजेडी के विधायक हैं, हसनपुर से तेज प्रताप यादव आरजेडी के विधायक हैं, लालू प्रसाद यादव के बेटे हैं, बिहार सरकार में मंत्री हैं। अलौली से रामवृक्ष सदा जो कि आरजेडी के ही विधायक हैं और Khagaria से छत्रपति यादव ये कांग्रेस के विधायक हैं। बेलदौर से पन्ना लाल सिंह पटेल ये जदयू के विधायक हैं और परबत्ता से संजीव कुमार ये भी जदयू के विधायक हैं। यानी कि यहाँ पर बीजेपी और NDA का जो है पत्ता एकदम साफ है, यानी कि यहाँ पे छह सीटों पर महागठबंधन का ही कब्जा है। हालांकि उस वक्त नीतीश कुमार की पार्टी जब 2020 का विधानसभा चुनाव हो रहा था तब NDA में शामिल थी और कहीं ना कहीं जदयू के विधायकों को NDA का वोट बैंक भी मिला था। तो लेकिन फिर अगर विधायकों के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर महागठबंधन जो है मजबूत नजर आ रही है। अब Khagaria के जातीय समीकरण की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि बिहार में राजनीति की बात हो और जाति की बात ना हो ये आ, हो नहीं सकती, क्योंकि बिहार में जो राजनीति है वो जातीय समीकरण के आसपास घूमती रहती है। तमाम जितनी भी पार्टियां हैं वो जातीय समीकरण का ख्याल रखती है और इसी समीकरण के आधार पर प्रत्याशी भी चुने जाते हैं। तो अगर Khagaria की बात करें तो यहाँ पर एम वाई समीकरण एक बड़ा फैक्टर है, यानी कि एम वाई समीकरण जिसके साथ रहेगा वो यहाँ पर चुनाव आसानी से जीत सकता है। लेकिन दूसरे तरफ यहाँ पर बीजेपी खुद चुनाव नहीं लड़ती है, बल्कि अपने सहयोगी पार्टी लोजपा को चुनाव लड़ाती है। लेकिन लोजपा अभी दो भागों में बढ़ चुकी है। लोजपा रामविलास पासवान के निधन के बाद लोजपा जो है वो दो भागों में बटी, एक तरफ पशुपति कुमार पारस का गुट, एक तरफ चिराग पासवान का गुट। तो पशुपति कुमार पारस के साथ अभी जो है Mehboob Ali Kaiser साथ में है। तो देखना होगा कि यह सीट जो है लोजपा रामविलास के खाते में जाती है या फिर राष्ट्रीय लोजपा के खाते में जाती है। तो अगर हाँ अभी जातीय समीकरण की हम लोग बात कर रहे थे तो सबसे अधिक यादव जाति का यहाँ पर वोट है। दूसरे नंबर पर मलाह वोटरों की भी आबादी ठीक ठाक है और इसी वजह से मुकेश सहनी 2019 के लोकसभा चुनाव में यहाँ से लड़े थे। और तीसरे नंबर पर कुर्मी कुशवाहा यानी कि नीतीश कुमार का लौकुश समीकरण है, इनकी भी आबादी बेहतर है, ये जिसे चाहेंगे उसे जिता सकते हैं और हरा सकते हैं। चौथे नंबर पर मुस्लिम वोटरों की संख्या है और पांचवें नंबर पर अति पिछड़ों की संख्या है और इसके अलावे अन्य जाति के जो वोटर हैं उनकी भी तादाद यहाँ पर बेहतर है। तो देखना होगा कि एम वाई समीकरण क्या लालू प्रसाद यादव महागठबंधन के साथ रहता है, क्या नीतीश का लौकुश समीकरण नीतीश कुमार की पार्टी जदयू के साथ रहता है और यहाँ से आरजेडी चुनाव लड़ेगी या जदयू, ये अभी तय नहीं हुआ है। क्योंकि पिछले चुनाव में आपने देखा 2014 के चुनाव में आरजेडी के उम्मीदवार को भी बढ़िया वोट मिला था, तो वहीं जदयू के उम्मीदवार भी काफ़ी पीछे नहीं थे, मात्र कुछ हजार वोटों का ही अंतर था और यहाँ से जदयू के भी सांसद रहे हैं, इसके अलावा यहाँ पर आरजेडी के भी सांसद रहे हैं। तो दोनों पार्टियों का जो है इस सीट पर दावा है। तो देखना होगा कि महागठबंधन में इस सीट को लेकर क्या कुछ फैसला होता है और ये सीट किसके खाते में जाती है। उधर ये देखना होगा कि बिहार NDA में इस सीट को लेकर क्या फैसला होता है, क्या ये चिराग पासवान के पास ये सीट जाती है या फिर उनके चाचा पशुपति कुमार पारस के खाते में इस सीट को दिया जाता है। ये बड़ा सवाल है। इसके लिए सीट शेयरिंग तक के लिए इंतजार करना पड़ेगा। जब बिहार में सीट बंटवारा हो जाएगा तब जाकर वही पता चलेगा कि कौन सीट किसके खाते में गई है और कौन कहां से चुनाव लड़ रहा है। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत कर ले। इस सीट को लेकर, Khagaria सीट को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।